स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। आईटीआई के एग्जाम्स आ चुके हैं या यूँ कहिए आ रहे हैं एंड आपके एक अगस्त से प्रैक्टिकल एग्जाम, उसके बाद सीबीटी आपका जो होगा एग्जाम वो होने वाला है। एंड उसके साथ साथ सभी बच्चों की जो टेंशन है वो भी थोड़ी सी बढ़ गई है, क्योंकि कमेंट्स देख के पता चलता है हर दिन ऐसे कई ट्रेड्स के कमेंट आते हैं, सर इसका थ्योरी लाइए, सर उसका थ्योरी ले आइए। तो आज इसी के बारे में बात करेंगे कि अब कोई आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी लोग बहुत अच्छे नंबर से पास कर सकते हैं, बस आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है। एंड आप ये बिल्कुल मत सोचिए कि अब दस दिन बचे या पंद्रह दिन बचे तो हम नहीं पास करते। हम आपको सच बताएं तो अगर आप सिर्फ चार दिन भी ज़्यादा अच्छे से मेहनत कर दो, सिर्फ एक एक दिन में four four hours five five hours, तो हम आपको गारंटी के साथ कह सकते हैं अगर आप सच में लगन से मेहनत करेंगे तो आप बहुत अच्छा परसेंटेज स्कोर कर सकते हैं। इवन मैं यहाँ तक कह सकता हूँ आप अस्सी से नब्बे परसेंट तक भी स्कोर कर सकते हैं। कैसे करेंगे उसके बारे में यहाँ बात करेंगे। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट भी करेंगे, अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा tech study ITI चैनल को। इस पे हम आपको डेली बेसिस पे जो आपकी पढ़ाई की वीडियोज़ हैं, साथ ही जॉब अप्रेंटिस अप्रेंटिसशिप की वीडियोज़ हैं वो देते रहते हैं। आप देख सकते हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की जो नए पीडीएफ आए उसके ऊपर भी हमने यहाँ पर स्टार्ट कर दिया है क्वेश्चन आंसर्स बनाना। पार्ट वन आ चुका है, आपको डेली बेसिस पे दो पार्ट मिल जाएंगे। प्ले प्लेलिस्ट में आके आप अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग चैनल की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, उसमें और वीडियोज़ भी हम ऐड करते रहेंगे। अभी कुछ ट्रेड ऐसे हैं जिनके हम बहुत कम वीडियोज़ बना पाए हैं, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है प्रिपेयर करने में एंड एक दिन में ट्वेंटी फोर आवर्स ही होते हैं मेरे पास। अभी कोई टीम भी नहीं, अकेले ही काम करना होता है, तो कई बार थोड़ा डिले हो जाता है। लेकिन आज आप, आप लोगों को हम एक और रास्ता बताएंगे जिसके थ्रू आप चाहे जिस भी ट्रेड से हों, एकदम आपका ऐसा ट्रेड हो जिसके बिल्कुल आपको वीडियोज़ ना मिल रहे हो, कंटेंट ना मिल रहे हो, तब भी आप आसानी से पढ़ के पास आउट हो सकते हैं। कैसे करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पे हम बात करने वाले Bharat skills dot G O V dot in की, जो कि निमी की एक ऑफिशियल वेबसाइट भी कह सकते हैं। इस पर आपको सारे कंटेंट मिल जाते हैं पढ़ाई से। आप चाहे सी टी एस यानी I T I से हो, सी I T S कर रहे हो, अप्रेंटिसशिप का एग्ज़ाम देना हो आपको या कोई और एग्ज़ाम, आपको यहाँ सारी तरह की स्टडीज़ मिल जाती हैं। स्पेशली ये जो है I T I students and trainers के लर्निंग के लिए ये पोर्टल बनाया ही गया है, ठीक है। तो इसमें आप अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग जाके वो क्वेश्चन बैंक डाउनलोड कर सकते हैं एंड वहाँ से अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। सपोज करिए आप आईटीआई कर रहे हैं तो आपको सीटीएस वाले पोर्शन पे क्लिक करना है। बहुत सारी रिक्वेस्ट भी आई थी सर भारत स्किल से कैसे हम अपनी पढ़ाई करें उसके बारे में, इसलिए हम इस पर एक डिटेल्ड वीडियो आपके लिए ले आए हैं। यहाँ पे हम एक मॉक टेस्ट के लिए भी चर्चा करेंगे कि उस एप्लीकेशन पे आप कैसे मॉक टेस्ट दे सकते हैं। क्या होगा कि यहाँ बहुत सारे ट्रेड ऐसे हैं जिनका पीडीएफ आपको ट्रेड थ्योरी का या और सब्जेक्ट का नहीं मिलेगा, ठीक है। ट्रेड थ्योरी का आपको पीडीएफ नहीं मिलेगा, बट उसका आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं एंड वो मॉक टेस्ट भी बिल्कुल आपको उस पीडीएफ जैसा ही फील आएगा। उसमें आप ईच एंड एवरी क्वेश्चन, आपका एक एक क्वेश्चन आता रहेगा, आप उसके आंसर कर देते रहेंगे एंड नीचे आप आंसर चेकआउट भी करते रहेंगे। अब यहाँ पे जैसे हमने ओपन कर लिया इसे, यहाँ आप देख सकते हैं, इसे मैं डेस्कटॉप व्यू कर देता हूँ।
यहाँ आप देख सकते हैं ट्रेड वाइज आप देखेंगे नीचे इलेक्ट्रीशियन, फिटर, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, इस तरह से आपके यहाँ ट्रेड वाइज सारी चीज़ें ओपन हो जाएंगी। एंड किस ट्रेड की क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं इस सिंबल से आप देख सकते हैं। ठीक, वेल्डर है, मैकेनिक डीजल है, ड्राफ्टमैन सिविल है, आरएसी, टर्नर, मशीनिस्ट, सबकी आपको यहाँ पे इस तरह से नाम दिख जाएंगे। तो यहाँ पे आप जो आपका ट्रेड हो उस पर आप क्या करेंगे, सिंपली जस्ट क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आप ऊपर वाले पोर्शन पे आइएगा, यहाँ पे आप क्वेश्चन बैंक पे क्लिक करिएगा। जैसे आप क्वेश्चन बैंक पे क्लिक करेंगे, देखिए ये सारी जो है first semester, second semester, Hindi English में है प्रॉपर ये पीडीएफ आप देख सकते हैं। थर्ड सेमेस्टर है, फिर यहाँ पे फोर्थ सेमेस्टर है। इसके साथ ही साथ देखेंगे यहाँ 22 जुलाई को एम्प्लॉयबिलिटी स्किल फर्स्ट ईयर का पूरा नया पीडीएफ जारी हुआ है, जिस पे हमने आपको अपडेट भी दे दी थी। एंड इसको हम आपके साथ गारंटी से आपको कह सकते हैं हम इसके 100% क्वेश्चन जो 505 क्वेश्चन हैं आपके एग्जामिनेशन से पहले जुलाई मंथ के लास्ट तक कंप्लीट करवा देंगे आपके। बस आप चैनल पे बने रहिए, आपको डेली बेसिस पे दो वीडियो मिलती रहेगी। सेकेंड ईयर का ऑलरेडी हमने 11 पार्ट में पूरे 418 क्वेश्चन करवाए हैं, तो अगर आपने नहीं देखे हैं तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल सेकेंड ईयर की प्लेलिस्ट में जाके पार्ट वन टू इलेवन, साथ ही 8 से 10 मॉडल पेपर्स भी आपको मिल जाएंगे, उनको आप चेकआउट कर लीजिएगा। यहाँ से आप पीडीएफ इसका भी डाउनलोड कर सकते हैं, इसे पढ़ सकते हैं। वर्कशॉप कैलकुलेशन का पीडीएफ है, इसको आप डाउनलोड करके अपनी पढ़ाई यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, Electrician first year, first semester, second semester, third semester की नई क्वेश्चन बैंक भी जारी की गई है, लेकिन नए और पुराने में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, बस पुराने में जो कुछ मिस्टेक्स थी उसको नए में करेक्ट कर लिया गया है, बाकी क्वेश्चन सभी सेम हैं। ठीक, इस तरह से आप यहाँ से अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। जो आपका ट्रेड हो आप यहाँ से डाउनलोड करिए। और आपको एक चीज़ बता दें, जो ये क्वेश्चन का डेटाबेस है, जो ये क्वेश्चंस हैं भारत स्किल के, नीमी के पास इन्हीं क्वेश्चंस का डेटाबेस है। ठीक है, एंड यही डेटाबेस जो होता है वो किसी थर्ड पार्टी को जो एग्ज़ाम कराती है आपका, उसे ये डेटाबेस क्वेश्चन का दे दिया जाता है। इसीलिए आपके एग्जाम में जो इसमें क्वेश्चंस हैं, सपोज करिए इसमें टोटल फर्स्ट ईयर में है 600 क्वेश्चन एंड आपके आने उसमें 38 क्वेश्चन, तो उसी 600 में से रैंडमली चैप्टर वाइज वही 38 क्वेश्चन आपके आते रहेंगे। मीन्स इन 600 क्वेश्चन से ज़्यादा आपके एग्जाम में कुछ नहीं आने वाला, आप चाहे जिस ट्रेड से हों, लगभग 600 से ज़्यादा क्वेश्चन किसी ट्रेड में एक साल में नहीं है। ठीक है, तो अगर हम आपको यहाँ एक जस्ट एग्जाम्पल लें, मान लीजिए आप हैं फिटर ट्रेड से, आप किसी भी ट्रेड से हो तो कॉमन रहेगा, तो थ्योरी के आपके हो गए लगभग 600 क्वेश्चन फर्स्ट ईयर में, 600 नहीं 500 ही मानते हैं, 500 ही है लगभग। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का पीडीएफ अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो उसके एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के पीडीएफ से हो गए 505 क्वेश्चन। वर्कशॉप में लगभग 200 क्वेश्चन हैं एंड आपके ईडी में अभी कोई पीडीएफ नहीं जारी किया गया, बट 6 क्वेश्चन ही आने हैं, तो हम इसको भी 200 क्वेश्चन मान लेते हैं वर्कशॉप के बराबर। तो लगभग आपको टोटल 1400 क्वेश्चन के आसपास पढ़ने हैं। ठीक है, जिसमें से जो ट्रेड थ्योरी है इसके जो 500 क्वेश्चन हैं, इसको अगर आप मोबाइल में मॉक टेस्ट देते हैं, जो भी एप्लीकेशन हम बताने वाले हैं उससे, तो आप इत्मीनान से अगर आप रात में डिनर करके लेटे भी हैं उस टाइम पे भी आप पढ़ाई कर सकते हैं, मोबाइल में बैठे बैठे भी आप पढ़ाई कर सकते हैं, कहीं आप ट्रैवल कर रहे हैं तब भी उस पर मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं। तो अगर एक क्वेश्चन में आपको 10 से 15 सेकंड 20 सेकंड का भी टाइम लगेगा तो आप इजीली जो 500 क्वेश्चन है उनको आप हर दिन चाहेंगे तो एक बार तो एटलीस्ट आप मॉक टेस्ट दे ही सकते हैं। एंड एग्जाम से पहले अगर आप 8 से 10 बार वो मॉक टेस्ट कंप्लीट कर लेते हैं 500 क्वेश्चन का, तो शायद मुझे नहीं लगता अगर आप अच्छे तरीके से उसको मेमोराइज़ कर लेंगे तो एग्जामिनेशन में अगर आपको अड़तीस क्वेश्चन मिलेंगे तो मुझे नहीं लगता कि आप तीस से कम क्वेश्चन किसी भी तरीके से सही नहीं कर पाएंगे। आसानी से आप तीस से ज़्यादा क्वेश्चन सही कर पाएंगे। हो सकता है कुछ में आप कन्फ्यूज हो जाए, बाकी आप ज़रूर सही कर लेंगे। तो इस तरीके से अगर आप पढ़ाई करेंगे एंड ये वीडियो सभी के साथ शेयर कीजिएगा जिससे सभी पास हों। हमारा मोटो यही है, आपका भी मोटिव यही होना चाहिए कि आपके जितने साथी हैं सभी अच्छा स्कोर करें, सभी पास करें, ठीक है। यहाँ आपका किसी से कंपटीशन नहीं, जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम कोई होगा तो वहाँ आप कंपटीशन कीजिएगा, वहाँ आप मत शेयर करिए किसी से, हो सकता है आपका वो सीट ले जाए, कुछ ले जाए, तो शायद ना करिए। बट यहाँ पे आप सभी को, आप सभी दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिएगा एंड यहाँ से आप लोग डाउनलोड करके पीडीएफ पढ़ सकते हैं। जैसे मैकेनिक मोटर व्हीकल है, जो भी ट्रेड है, इसमें आप जैसे आएंगे यहाँ क्वेश्चन बैंक वाले पोर्शन पे आइए। आप क्वेश्चन बैंक वाले पोर्शन पे आते ही आपको देखिए first year, first year, second year, ठीक है, सब कुछ आपको यहाँ पे सेकेंड ईयर एमएमबी, सब कुछ आपको यहाँ पे पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगा। इवन मराठी में भी है। और साथ में बात कर लें अगर क्वेश्चंस कैसे आएंगे, देखिए अगर आप जैसे यूपी, बिहार इन सब से बिलोंग करते हैं तो आपके जो क्वेश्चंस होंगे उसमें ऑप्शन होगा हिंदी का और इंग्लिश का। सपोज करिए आप गुजरात से हैं तो आपका ऑप्शन रहेगा इंग्लिश का, गुजराती का। आप महाराष्ट्र से हैं तो उसमें रहेगा इंग्लिश एंड मराठी, बंगाल से हैं तो इंग्लिश एंड बंगाली। इस तरह के आपके ऑप्शंस इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। अब बात करेंगे मॉक टेस्ट की, आप लोग मॉक टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो उसके लिए सिंपली आपको आना है प्ले स्टोर पे एंड यहाँ आपको सर्च करना है, एक एप्लीकेशन है भारत स्किल्स, ठीक है। इसको सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, इसे कर लेना अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल। जैसे आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे, इंस्टॉल करने के बाद क्या करना है, आपको इस एप्लीकेशन को जस्ट ओपन कर लेना है। यहाँ ओपन करेंगे, देखिए पावर्ड बाय निमी, निमी की तरफ से ही लॉन्च किया गया एप्लीकेशन है। इसमें आपको सिंपली अपना एक अकाउंट बना लेना है, ठीक है। आप आईटीआई स्टूडेंट हैं, बस आपको इसमें क्या करना है, सिंपली एक अकाउंट बना लेना है। आपने अगर पहले से अकाउंट बनाया तो आप अपनी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर से यहाँ लॉगिन भी कर सकते हैं। अगर आप नहीं बनाए हैं तो यहाँ साइन अप पे क्लिक करिएगा एंड आप चूज करिएगा सीटीएस स्टूडेंट। इसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कुछ डिटेल देनी, name, email ID, mobile number, registration number, trade, gender, state and आपको साइन अप कर लेना है। साइन अप करने के बाद जो आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी होगा उसके थ्रू आप डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। जैसे आप लॉगिन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का एक इंटरफेस आ जाएगा। इसमें एक ऑप्शन आपको मिलेगा क्वेश्चन बैंक का, आप इस क्वेश्चन बैंक पे क्लिक करिएगा, यहाँ ओके पे क्लिक करिएगा, ठीक है। अब यहाँ आप देखिए आपके सारे ट्रेड, जितने आपके ट्रेड हो सकते हैं ना, जो आप सोच सकते हैं वो सारे ट्रेड आपको लगभग यहाँ पे दिख जाएंगे। अब कोई ऐसा एक ट्रेड लेते हैं जो अनकॉमन सा ट्रेड हो, जिसका आपको लगता हो शायद इसका तो अवेलेबल ही नहीं होगा क्वेश्चन बैंक, उसकी यहाँ पे बात कर लेते हैं। Even employability skill, fashion design technology, fire technology, सब कुछ आपको यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई क्वेश्चन उठा लेते हैं, कोई एक जो ट्रेड है उसको उठा लेते हैं। सपोज करिए मशीनिस्ट ग्राइंडर उठा लेते हैं। जैसे आपने उठाया, यहाँ आप सेमेस्टर ईयर में ऑल रखिएगा, क्योंकि आप अभी अगर फर्स्ट ईयर में हैं तो आप जो है ऑल सेलेक्ट करने के बाद जो मॉड्यूल है यहाँ पे आप इसको भी ऑल कर दीजिएगा। इसके बाद नीचे आएंगे, लेवल आएगा, ठीक है, लेवल आपको चूज करना है।
जैसे आप सबमिट करेंगे, यहाँ बस एक चीज़ गड़बड़ है कि यहाँ आपको इंग्लिश और कन्नडा का ऑप्शन मिलेगा। जो बाकी हैं, बाकी सब्जेक्ट्स के आपके हैं, उसमें अगर आप जाएंगे तो आपको और ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो आपका क्या ट्रेड है उसके अकॉर्डिंग आपको इस पर क्लिक करना है। अपनी यहाँ से मॉक टेस्ट आप आसानी से दे सकते हैं। सपोज़ करिए आप अगर सोचते हैं कि आपका जो ट्रेड है वो मान लीजिए इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रीशियन पे चलिए, यहाँ पे आप चूज़ करिए ऑल। अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, अगर आपका फर्स्ट ईयर है तो आप यहाँ पे वन एंड टू चूज़ करिएगा, यानी पहले आप क्या कीजिएगा, पहले फर्स्ट सेमेस्टर का दे लीजिएगा, यहाँ मॉड्यूल में आ जाइएगा, ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद क्या करना है आपको, जैसे आप सारी चीज़ सेलेक्ट करके आगे बढ़ेंगे, यहाँ देखेंगे पहला क्वेश्चन इस तरह से क्वेश्चंस आपके ओपन हो जाएंगे। अब आपको क्या करना है, यहाँ क्लिक करना है। देखिए क्वेश्चन आ गया, सुरक्षा चिन्ह का क्या नाम है, तो ये क्या नाम है आपका, ये वार्निंग है, मैंडेटरी है, प्रोहिबिशन है या इन्फॉर्मेशन। तो ये क्या है, इन्फॉर्मेशन साइन है। यहाँ आप इस तरह करके व्यू आंसर पे क्लिक करेंगे तो आपको उसका आंसर भी दिख जाएगा, आंसर डी इन्फॉर्मेशन साइन सही है। इस तरह से आप नेक्स्ट करते जाइए। आपको यहाँ पे चाहें तो आप डायरेक्ट भी आंसर देख सकते हैं, चाहे आप आंसर देने के बाद आंसर देख सकते हैं। एंड नेक्स्ट या प्रीवियस आप कर सकते हैं। इसी तरह का आपका सीबीटी एग्जाम भी रहेगा। तो ये इलेक्ट्रीशियन फर्स्ट सेमेस्टर है, इसी तरह से आप सेकंड सेमेस्टर दीजिए, फिर थर्ड दीजिए, फोर्थ दीजिए, जो आपका हो। फर्स्ट ईयर में फर्स्ट एंड सेकंड दे लीजिए, सेकंड ईयर में सेकंड एंड फोर्थ दे लीजिए, थर्ड एंड फोर्थ दे लीजिए। इस तरह से आप लोग यहाँ से मॉक टेस्ट दे सकते हैं अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग। तो आप लोग अकाउंट बना के जरूर मॉक टेस्ट दीजिएगा। भारत स्किल एप्लीकेशन काफ़ी यूजफुल एप्लीकेशन है। एंड उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोग लाइक और शेयर करेंगे, जिससे कि सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए एंड सभी लोग अपनी अच्छे से स्टडी कर पाएँ। बाकी सभी ट्रेड के जो हैं हम क्वेश्चंस आपको ऑब्वियस सी बात है समझाते हुए हम वीडियोज़ बना देंगे, लेकिन शायद जितने ट्रेड हैं सभी का पॉसिबल नहीं हो पाएगा आपके एग्जाम से पहले, इसलिए आप लोग यहाँ से भी तैयारी करते रहिए। Thank you very much.